हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके YouTube channel Suman Dhaka channel में। तो दोस्तों देखिए, आज मैं बनाने जा रही हूँ एक बहुत ही अलग सी यूनिक सी रेसिपी। ये रेसिपी जो है सभी लोग बनाते हैं, सब अपने अपने तरीके से बनाते हैं, बट आज मैं एक अलग और यूनिक तरीके से और बहुत ही इजी स्टाइल में ये रेसिपी बनाने जा रही हूँ। तो दोस्तों आज मैं बनाने जा रही हूँ कश्मीरी स्टाइल जो राजमे होते हैं उनकी सब्ज़ी। तो जो कश्मीरी स्टाइल राजमे होते हैं वो किस तरीके से बनते हैं वो मैं आपको आज इस वीडियो में बताऊंगी। और जो राजमे होते हैं वो किस तरीके के राजमे होते हैं जो कश्मीर में, क्योंकि जम्मू में जो है राजमे की खेती काफ़ी होती है, तो उनको कश्मीरी राजमे बहुत ही अच्छे होते हैं। तो आज मैं इस वीडियो में सारी चीज़ें उसके बारे में बताऊंगी। तो चलिए दोस्तों, आप लोगों को बता देती हूँ कि सबसे पहले देखिए मैंने राजमे लिए थे, जिनको मैंने सात से आठ घंटे के लिए तो भिगोना ही पड़ता है राजमे को। तो मैंने जो है वो लाल वाले राजमा और जो वाइट वाले राजमा हैं दोनों मिला के उनको सात से आठ घंटे के लिए भिगो दिया है। अगर आप ओवरनाइट भिगोगे तो और भी अच्छी बात है। तो देखिए मैंने भिगो के जो पानी था उसी में मैंने कुकर में डाल दिया है, क्योंकि जो राजमे को धो के और उसके बाद में भिगो, ताकि उसका जो कलर होता है वो हमें सब्जी में अच्छा कलर लाता है। तो देखिए इसमें मैंने डाल दिए हैं, कश्मीरी राजमे हम बना रहे हैं तो इसके अंदर मैं तेज पत्ते, एक दालचीनी और दो बड़ी इलायची ये सब डालेंगे और उसके बाद में उसको चार से पाँच जो है सीटियाँ लगा देंगे। और इधर मैंने प्याज कट करके लिए हैं, लहसुन है, हरी मिर्च है, अदरक है, और उनको हम कच्चों को ही जो है अच्छे से पीस लेंगे। तो ये सारी चीज़ें मैं एक ग्राइंडर जार में डाल दूँगी और उनको अच्छे से पीस लेंगे। आप अगर लहसुन नहीं खाते हैं तो, क्योंकि कश्मीरी जो राजमे होते हैं उनमें जो वहाँ के भी अलग अलग रेसिपी बनती है इसकी राजमे की, जो कश्मीरी पंडित होते हैं वो लहसुन वगैरह नहीं खाते हैं, तो आप चाहें तो लहसुन को स्किप कर सकते हैं, बिल्कुल ऑप्शनल है। तो मैंने लहसुन इसमें डाला है, आप अगर नहीं खाते हो तो लहसुन मत डालिए। और देखिए ये सारी चीज़ें मैं ग्राइंड कर ली हूँ और इधर गैस पे मैंने कढ़ाई रखी है जिसमें मैंने डाला सरसों का तेल। ये जो राजमे होते हैं ये सरसों के तेल में हम बनाते हैं तो बहुत अच्छे बनते हैं। और ज़्यादातर जो ठंडी के इलाके होते हैं ना, वहाँ पे लोग जो हैं सरसों के तेल में ही सब्जी बनाते हैं, क्योंकि सरसों का तेल जो होता है वो बहुत ही गर्माहट वाला होता है। और उसके अंदर मैंने डाल दिया शाही जीरा और उसके बाद में जो हमने प्याज का पेस्ट बनाया था वो डाल दिया। अब हम इनको अच्छे से पका लेंगे। जो प्याज है उसको अच्छे से भून लेंगे ताकि उसका जो कच्चापन है वो सारा निकल जाए और बहुत ही अच्छा टेस्ट दे। तो प्याज तकरीबन भून गया है। उसके बाद में हम लेंगे दो टमाटर और उनको अच्छा छोटा छोटा चॉप करके काट लें, छोटा छोटा काट लेंगे, बिल्कुल छोटा छोटा।
आप चाहें तो इसको ग्राइंड करके इसका प्यूरी भी बना सकते हैं, फ्रेश टमाटर की प्यूरी भी आप ले सकते हैं, या फिर आप छोटे छोटे पीसेस करके, मैंने इसमें छोटे पीसेस करके डाले हैं। और उसके बाद में मैंने डाल दिया नमक, क्योंकि जो नमक है वो टमाटर को जल्दी से गला देता है, इसलिए मैंने नमक डाल दिया और इसको अच्छे से अब हम पका लेंगे। क्योंकि जब राजमे के साथ में जब ये छोटे छोटे टमाटर के पीस आते हैं तो बहुत अच्छा लगता है खाने में भी और देखने में भी। तो चलिए इसको हम अच्छे से पका लेते हैं। तो ये देखिए, थोड़ी देर के लिए आप ऐसे पकाओगे तो नमक के साथ जो टमाटर हैं वो अच्छे से गल जाएंगे। और इधर देखिए मैंने कटोरी में दही ले लिया है और ये जो भी इसमें मसाले डालेंगे वो सारे मसाले हम दही के अंदर मिक्स कर लेंगे। तो देखिए दही में मैंने धनिया डाल दिया है, हल्दी डाल दी है और अब हम डालेंगे इसमें कश्मीरी लाल मिर्च। और उसके बाद में हम इसके अंदर नमक तो हमने डाल दिया है और एक्स्ट्रा मसाला मैं कुछ नहीं डाल रही हूँ, आप चाहे तो इसमें गरम मसाला डाल सकते हैं। और थोड़ा सा मैं इसके अंदर डाल दूँगी हींग, क्योंकि हींग जो होती है वो बहुत अच्छी होती है। और अब हम इन जो मसाले हैं उनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, इसमें कोई भी लम्स नहीं रहना चाहिए। और इधर देखिए हमारे जो प्याज और टमाटर हैं वो अच्छे से भुन गए हैं, ग्रेवी के लिए तैयार हैं। अब हम इसके अंदर जो प्याज और जो हमने दही का पेस्ट बनाया है वो इसके अंदर डाल देंगे। तो देखिए ये बहुत ही स्मूथ सा पेस्ट बन गया है, इसमें लम्स बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। जैसे ही हम दही के साथ में मसाले इसके अंदर डालेंगे तो इसका बिल्कुल कलर चेंज हो जाएगा और बहुत ही सुनहरा सा इसका कलर आएगा, जो कि है राजमे में बहुत ही अच्छा लगेगा। ये देखिए देखने में बहुत अच्छा लगेगा और खाने में भी बहुत अच्छे लगेंगे। देखिए ग्रेवी हमारी पक गई है, दही अच्छे से मिल गया है। जैसे ही हम दही का मसाला डालेंगे तो उसको हम छोड़ेंगे नहीं, कंटिन्यू हम उसको चलाते रहेंगे, नहीं तो दही जो है उसके जो है छोटे छोटे पीसेस मतलब वो फट जाएगा। तो इसके लिए हमें छोड़ना नहीं है, उसको कंटिन्यू चलाते रहना है। तो देखिए मैं कंटिन्यू चला रही हूँ उसमें, चाहे तो आप इसमें अभी गरम मसाला या चना मसाला जो भी आपको पसंद हो, मतलब आप डालना चाहो तो आप डाल सकते हैं, ऑप्शनल है बिल्कुल भी। तो देखिए ग्रेवी जो है वो पक गई है, इसमें थोड़ा हल्का हल्का सा जो है वो तेल छोड़ने लग गई है। तो अब हमने जो राजमे उबाले थे वो राजमे इसके अंदर डाल देंगे। हम पानी नहीं डालेंगे, बस अकेले राजमे एक बार डाल देंगे उसके अंदर। तो ये राजमे में पानी निकाल के और अकेले राजमे इसके अंदर डाल दूँगी। तो आप ऐसे करके चम्मच से या फिर आप छलनी से किसी से में भी पानी सेपरेट करके और राजमे इसके अंदर डाल दीजिए। उसके बाद में जब ये ग्रेवी जो है वो राजमे में है अच्छे से मिक्स हो जाएगी। अच्छे से मिक्स होने के बाद में हम ढक के थोड़ा सा इसको पकाएंगे। उसके बाद में हम इसके अंदर जितनी ज़रूरत होगी उतना जो है पानी डालेंगे।
तो ये देखिए मैंने इसके अंदर डाल दिए हैं और राजमे जो है वो अच्छे से ग्रेवी में सेट हो गए हैं। तो अब हम डाल देते हैं इसके अंदर पानी। तो पानी आप जितना इसमें लिक्विड आपको चाहिए, जितना जूस चाहिए उतना पानी आप डाल दीजिए और उसके बाद में इसको अच्छे से मिला दीजिए। देखिए कितने स्मूथ मतलब क्रीमी वाले राजमे बने हैं। तो ऐसे ही राजमे हमें चाहिए। तो चलिए अब हम इसका लगा देते हैं कश्मीरी तड़का। तो ये मैंने एक फ्राई पैन में घी ले लिया और घी को अच्छे से बॉईल कर लिया है और अब हम इस राजमे में डाल देंगे इसको और ज़्यादा क्रीमिश करने के लिए। तो ये देखिए मैंने आधा घी इसके अंदर डाल दिया है थोड़ा थोड़ा करके। आप देख सकते हैं, देखिए कितने बढ़िया राजमे बन के तैयार हैं। तो चलिए इसको सर्व कर लेते हैं। तो देखिए मैंने इसको सर्व किया, आप देख सकते हैं कितने बढ़िया राजमे बन के तैयार हुए हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर देना। चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर देना। तो देखिए अब जो बचा हुआ घी है वो भी हम इसके ऊपर डाल देंगे ताकि जो हमारे राजमे हैं उनका कलर बहुत ही अच्छा आएगा। ये देखिए कितना प्यारा कलर आ गया है घी डालने के बाद में और बहुत ही क्रीमिश राजमे बन के तैयार हुए हैं। तो इस तरीके से अगर आप राजमे बनाओगे तो बहुत ही खाने में भी बहुत टेस्टी लगेंगे और ये हेल्दी भी बहुत हो जाएंगे। और जो हम जो मतलब हर जगह के अलग अलग स्टाइल के जो राजमे बनते हैं, ये जे एंड के के स्पेशल राजमे हैं जो इस तरीके से बनाते हैं। देख, ये देखिए दोस्तों कितना प्यारा कलर आया है और बहुत ही क्रीमिश राजमे बन के तैयार हुए हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा, पसंद हो तो इसको शेयर ज़रूर कर देना और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर देना ताकि आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मैं आपको फिर मिलूँगी ऐसी ही और अच्छी अच्छी रेसिपीज़ के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद। फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में।